Hello दोस्तों, नमस्कार। Educationगढ़ चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में chhattisgarh इतिहास से रिलेटेड यहाँ पर टॉप 50 क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर दोस्तों टॉप 50 क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे और टॉप ऐसे 50 क्वेश्चन होगा जो आगे आने वाले एग्जाम में हमारे लिए बहुत ही बेनिफिट देगा। इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर भाग 6 को यहाँ पर इस डिस्कस करेंगे। दोस्तों आज से पहले हम यहाँ का इसका भाग 5 तक दोस्तों डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप उसे नहीं देखा है तो जाकर प्लेलिस्ट में चेक करके आप उन सभी वीडियो को देख लीजिए। चलिए दोस्तों यहाँ पर देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों 250 क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ दोस्तों यहाँ पर भाग छः है, छ, भाग छः है जिसमें हम 250 से 251 से लेकर दोस्तों टॉप 50 क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। प्रख्यात स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सिंगरौल के कर्तव्य स्थल जिले को चुनिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दुर्ग जिला। प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रघुनंदन सिंगरौल दुर्ग जिले के संबंधित थे। इन्होंने 1942 में दुर्ग के कचहरी में आगजनी की घटना को अंजाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chhattisgarh का प्रथम श्रमिक आंदोलन कहाँ हुआ था? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राजनांदगांव में chhattisgarh का प्रथम श्रमिक आंदोलन हुआ था। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। chhattisgarh का प्रथम श्रमिक आंदोलन 1920 में राजनांदगांव के बीएनसी मिल में हुआ था। 36 दिनों तक चलने वाले इस आंदोलन का नेतृत्व ठाकुर प्यारेलाल सिंह द्वारा किया गया था। उस समय प्रसिद्ध नेता वी वी गिरी chhattisgarh में इनका आगमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी नहीं थे। इसका सही आंसर है ऑप्शन ई अमरनाथ तिवारी बिलासपुर के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी नहीं है। बिलासपुर के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी में बैरिस्टर छेदीलाल, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव, चिंतामणि ओतलवार, राजकिशोर वर्मा बिलासपुर से संबंधित है, जबकि अमरनाथ तिवारी बिलासपुर से संबंधित नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर में वानर सेना के संस्थापक कौन थे? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वासुदेव देवरस बिलासपुर में वानर सेना के संस्थापक हैं। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बिलासपुर में वासुदेव देवरस के द्वारा वानर सेना का गठन किया गया, जबकि रायपुर में यति यतनलाल और ने वानर सेना का गठन कर उसे संचालित किया गया तथा बलिराम दुबे आजाद द्वारा इसका नेतृत्व किया गया। रायपुर में दोस्तों जो वानर सेना का गठन हुआ था, इसका गठन यति यतनलाल द्वारा किया गया था और इसका नेतृत्वकर्ता कौन था? तो बलिराम दुबे द्वारा इनका नेतृत्व किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस व्यक्ति को चुनिए जो पेशे से मूलतः वकील थे परंतु एक अच्छे सेवक भी थे। इनकी एक पुस्तक का नाम है हॉलैंड का इतिहास। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ठाकुर छेदीलाल।
क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। बिलासपुर के बैरिस्टर छेदीलाल एक वकील थे, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के स्वाधीनता का इतिहास इनकी प्रमुख रचना थी।
चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यही हमारा मेहनत का फल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, घट्टासिली सत्याग्रह के नेता थे। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी श्री मेघावाले और श्री जगताप घट्टासिली सत्याग्रह के नेता थे। जून 1930 में हुए घट्टासिली सत्याग्रह का नेतृत्व नारायण राव मेघावाले और नत्थूजी जगताप और बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के द्वारा किया गया था। अंग्रेजों के शोषण तथा वन कानून के विरोध में यह सत्याग्रह किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरत कांग्रेस 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किसने किया था? इसका सही आंसर है option first Pandit Sundarlal Sharma. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1907 में सूरत शहर में आयोजित कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरलाल ने हस्तलिखित जेल पत्रिका कितने पृष्ठों की लिखी थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 18 पृष्ठ की। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। पंडित सुंदरलाल शर्मा द्वारा 1922 से 23 में जेल से कृष्ण जन्म स्थली पत्रिका का प्रकाशन किया गया था, जो 18 पृष्ठों की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रायपुर केस के प्रमुख हीरो थे। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी परसराम सोनी। परसराम सोनी अपने साथियों के साथ मिलकर रिवॉल्वर, बम, गोली आदि का निर्माण करना चाहते थे। एक साथी शिवनंदन के मुखबिरी से सब गिरफ्तार कर लिए गए और इस घटना को रायपुर षड्यंत्र के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनांदगांव रियासत में सीपी कॉटन मिल्स की स्थापना के समय वहां के शासक कौन थे? इसका सही आंसर है option A Balram Das. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। राजनांदगांव रियासत के शासक बलराम दास के सहयोग से इंग्लैंड के मैकवेथ ब्रदर्स ने 1890 में बीएनसी मिल की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोना खान के नारायण सिंह को प्रथम बार कब गिरफ्तार कर जेल में डाला गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अक्टूबर 1856 में सोनाखान के नारायण सिंह को प्रथम बार गिरफ्तार कर जेल में डाला गया। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1856 में पड़े अकाल के दौरान कसडोल के व्यापारी के गोदाम से अनाज लूटने के आरोप में अक्टूबर 1856 को पहली बार वीर नारायण सिंह को गिरफ्तार किया गया था। वे 10 महीने बाद ही वहां से फरार होने में कामयाब रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के समय छत्तीसगढ़ में ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के पद से त्यागपत्र देने वाले इनमें से कौन था? इसका सही आंसर है option A, Kazi Shamsher Khan. Question के स्पष्टीकरण देखते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान काजी शमशेर खान ने छत्तीसगढ़ में ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के पद से त्यागपत्र दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके साथ छत्तीसगढ़ के परसराम सोनी जी का नाम जुड़ा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ई, उपरोक्त सभी विकल्प के साथ, अर्थात रिवॉल्वर बनाने, नेपाम बम तथा अग्नि बम बनाने और बुलेट या गोलियां बनाने तथा धुआं फैलाने वाले बम बनाने आदि सभी विकल्पों से इनका नाम जुड़ा है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1942 में परसराम सोनी अपने साथियों के साथ रिवॉल्वर, नेपा बम, बुलेट, धुआं बम आदि का निर्माण करना चाहते थे, पर एक साथी शिवनंदन की गद्दारी पर गिरफ्तार किए गए और यह घटना रायपुर षड्यंत्र के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प की अभिलाषा कविता छत्तीसगढ़ के किस जेल में लिखी गई थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन ई, बिलासपुर जेल में लिखी गई थी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा 1921 में बिलासपुर के जेल में पुष्प की अभिलाषा कविता की रचना की गई थी। इसे दोस्तों इस वर्ष 2020 में सौ वर्ष पूर्ण हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रख्यात स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सुंदरलाल शर्मा के पिता का नाम था। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, जियालाल त्रिपाठी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। अठारह सौ इक्यासी में राजिम के निकट चमसुर में पैदा हुए पंडित सुंदरलाल शर्मा के पिता का नाम श्री जियालाल त्रिपाठी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंटोरा बाई, मुटकी बाई, फुटनिया बाई, केजा बाई को उनके स्वतंत्रता आंदोलन के किस कार्य हेतु जेल में रखा गया था? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, विदेशी सामान के बिक्री के दौरान धरना प्रदर्शन किया था, जिनके कारण इन सभी को जेल में रखा गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान विदेशी सामान के बिक्री के विरोध में धरना देने के कारण मंटोरा बाई, राधाबाई, फुटकी बाई और आदि को गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना किसने की थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन ई, उपरोक्त सभी, अर्थात ठाकुर प्यारेलाल, डॉक्टर बलदेव प्रसाद मिश्र, ठाकुर पन्नालाल सिंह और बंसीलाल आदि सभी ने मिलकर राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की थी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान राजनांदगांव के डॉक्टर बलदेव प्रसाद मिश्रा, पदुम पुन्नालाल बख्शी, बंसीलाल के सहयोग से राष्ट्रीय विद्यालय खोला गया। इनमें ठाकुर प्यारेलाल सिंह की मुख्य भूमिका थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1920 में राजनांदगांव के सैंतीस दिनों तक एक मिल में हुई हड़ताल, इसका नेतृत्व किसने किया था? इसका सही आंसर है ऑप्शन ई उप, उपरोक्त में से कोई नहीं, इनमें से दोस्तों कोई नहीं है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1920 में राजनांदगांव के बीएनसी मिल में लगभग 36 दिनों तक चलने वाली हड़ताल का नेतृत्व ठाकुर प्यारेलाल सिंह द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कहा जाता है कि छत्तीसगढ़ में पाए गए पुरातत्व सिक्के ईसा पूर्व दूसरे सदी से संबंधित है। इन मूल्यवान सिक्कों का क्या नाम है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, आहत या पंचमार्क मुद्रा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ में ईसा पूर्व दूसरी सदी के पंचमार्क सिक्के मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने छत्तीसगढ़ के कितनी बार यात्रा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, दो बार। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 20 दिसंबर 1920 को गांधी जी का प्रथम छत्तीसगढ़ में आगमन हुआ था तथा 25 से 28 नवंबर 1933 तक गांधी जी ने छत्तीसगढ़ की दूसरी बार यात्रा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ मित्र छत्तीसगढ़ का प्रकाशित होने वाला पहला अखबार है जो कि सन 1900 में प्रकाशित हुआ था। इसे किसने प्रारंभ किया था? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, माधवराव सप्रे और पंडित रामराव चिंचोलकर दोनों ने मिलकर इसका प्रकाशन किए थे। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ मित्र छत्तीसगढ़ से प्रकाशित होने वाला पहला मासिक समाचार पत्र है जो 1900 में प्रकाशित हुआ था तथा 1930 में आर्थिक अभाव व अंग्रेजों के विरोध के कारण बंद हो गया। इसका दूसरे संस्थापक माधवराव सप्रे व रामराव चिंचोलकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व काल में पंडरिया ए स्टेट का नाम क्या था? इसका सही आंसर है option A, Muktapur Pratapgarh. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। पंडरिया जमींदारी का पूर्व नाम मुक्तापुर प्रतापगढ़ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बैठक से बम्बई से लौटते हुए कांग्रेस के प्रमुख नेता को 9 अगस्त 1942 को निम्नलिखित में से किस स्थान पर गिरफ्तार हुए थे? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, मलकापुर।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1942 को बम्बई से बम्बई अधिवेशन से वापस आने के दौरान छत्तीसगढ़ के प्रमुख नेताओं को मध्य प्रांत व मुंबई की सीमा पर स्थित मलकापुर नाम स्थान पर गिरफ्तार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? 20 दिसंबर 1920 को महात्मा गांधी का छत्तीसगढ़ के रायपुर में आगमन हुआ था। ये ये कथन सही है। साथ ही यहाँ पर देखिए 21 दिसंबर को धमतरी पहुँचे तथा वहाँ एक जनसभा को संबोधित किया। फिर यहाँ पर अगला कथन है, रायपुर में उन्होंने आनंद समाज के वाचनालय में महिलाओं की सभा को संबोधित किया। यहाँ पर दोस्तों इसका तीनों कथन सही है। इस तरीका से हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए, एक, दो एवं तीन सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। कंडेल नहर सत्याग्रह में भाग लेने हेतु आमंत्रित किए जाने पर गांधी जी का छत्तीसगढ़ में प्रथम आगमन हुआ। वे 20 दिसंबर 1920 को पहुँचे थे। 21 दिसंबर को कंडेल नहर के सत्याग्रहियों को संबोधित किया तथा वापस रायपुर पहुँच के आनंद समाज के वाचनालय में महिलाओं को भी संबोधित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की राजस्व व्यवस्था में सुधार हेतु मेजर एगन्यू ने निम्नलिखित में से किन कर्मचारियों का नियुक्त किया था? इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए यहाँ पर बराड़, पांडे, आमिल तथा अमीन आदि को नियुक्त किया गया था। इस तरीके से हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए ऑप्शन डी, एक, तीन और चार। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मेजर, मेजर एगन्यू ने अधीक्षक बनने के बाद मराठा कालीन व्यवस्था के पटेल पद को समाप्त किया तथा आमीन और पांड्या नामक दो पद बनाए। शेष अधिकारी का पद पूर्ववर्ती थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर दोस्तों कथन दिया है, उनको कौन से कथन सही है उसके बारे में जानना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ इक्यानवे का नागपुर अधिवेशन छत्तीसगढ़ में राजनीतिक चेतना का विकास का एक कारक था। यह दोस्तों सही आंसर है। साथ ही यहाँ पर जितने भी कथन दिया है आगे देखते हैं। इस अधिवेशन में छत्तीसगढ़ की 200 से अधिक लोगों ने भाग लिया। यह दोस्तों बिल्कुल गलत है। साथ ही यहाँ पर देखिए, इस अधिवेशन की अध्यक्षता मद्रास के वकील पी आनंद चार्लू ने किया। इस तरीके से दोस्तों हमारा दूसरा तीसरा ऑप्शन भी सही है। इस तरीके से कोड के माध्यम से हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन डी, एक और तीन सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1821 में पी आनंद चार्लू की अध्यक्षता में नागपुर में हुए आयोजित कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में छत्तीसगढ़ के माधवराव सप्रे, वामनराव लाखे, सी एम ठक्कर तथा रामगोपाल तिवारी आदि शामिल हुए थे। यहाँ दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे है।
चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यही हमारा मेहनत का फल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर सूची एक और सूची दो को सुमिलित करना है। यहाँ पर सूची एक में दिया है ब्रिटिश शासनकाल में छत्तीसगढ़ में विकास के चरण। यहाँ पर देखिए ग्रेट ईस्टर्न रोड, यहाँ पर देखिए यहाँ पर वर्ष भी दिया है। ग्रेट ईस्टर्न रोड के निर्माण कब हुआ था तो अठारह सौ बैसठ को ग्रेट ईस्टर्न रोड का निर्माण हुआ था। फिर यहाँ पर देखिए दूसरा ऑप्शन दिया है रुद्री बैराज का निर्माण। यहाँ पर दोस्तों रुद्री बैराज का निर्माण 1912 में हुआ था। आगे यहाँ पर देखिए फिर छत्तीसगढ़ रेलवे का बंगाल नागपुर रेलवे में विलय अठारह सौ सतासी को किया गया था। फिर राजनांदगांव में बीएनसी मिल का प्रारंभ कब गया था तो इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए यहाँ पर अठारह सौ संतानवे। इस तरीके से हमारा सही आंसर होगा एक। फिर यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर एक, चार, दो और तीन, इस तरीके से हमारा सही आंसर होगा। जिस ऑप्शन में एक, चार, दो और तीन होगा वो हमारा सही आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं किस ऑप्शन में है। यहाँ पर देखिए दोस्तों ऑप्शन फर्स्ट दिया है एक, यहाँ पर एक, चार, दो और तीन दिया है। यह हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। अठारह सौ बैसठ में ग्रेट ईस्टर्न रोड का निर्माण किया गया था। फिर अठारह सौ, यहाँ पर दोस्तों अठारह सौ ये संतानवे सतासी है। यहाँ पर अठारह सौ सतासी में सतासी में छत्तीसगढ़ बंगाल नागपुर रेलवे में विलय कर दिया गया। फिर अठारह सौ संतानवे में राजनांदगांव के बीएनसी मिल प्रारंभ हुआ। फिर दोस्तों यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ बारह में रुद्री बैराज का निर्माण किया गया था। यहाँ पर देखिए यह टाइपिंग मिस्टेक है, ये सतासी है, अठारह सौ सतासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची एक को यहाँ पर दोस्तों सूची एक में दिया है छत्तीसगढ़ के समाचार पत्र तथा साहित्यिक संस्थाएं, और सूची दो में उससे संबंधित स्थान दिया है। उन सभी को यहाँ पर दोस्तों सुमेलित करना है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों जो छत्तीसगढ़ मित्र है ये पेंड्रा रोड से संबंधित है। यहाँ पर बुद्धि प्रकाश सभा का दोस्तों यह बिलासपुर से संबंधित है। सरस्वती पुस्तकालय राजनांदगांव से संबंधित है और आनंद समाज पुस्तकालय रायपुर से संबंधित है। इस तरह से हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए तीन, दो, चार और एक, जिस जिस ऑप्शन में दोस्तों तीन, दो, चार, एक रहेगा वो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं तीन, दो, चार और एक ऑप्शन हमारे दोस्तों यहाँ पर देखिए सी में है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ मित्र का प्रकाशन 1900 में माधवराव सप्रे द्वारा पेंड्रा रोड से किया गया था। सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना 1909 में ठाकुर प्यारेलाल सिंह द्वारा राजनांदगांव में किया गया था। आनंद समाज वाचनालय रायपुर में, साथ ही यहाँ पर देखिए बुद्धि प्रकाश सभा का गठन बिलासपुर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? यहाँ पर निम्नलिखित में से कथन दिया है, उनमें से कौन से कथन सही है, इन सभी के को यहाँ पर पढ़ के कूट के माध्यम से आपको आंसर बताना है। छत्तीसगढ़ को अठारह में मध्य प्रांत का संभाग बनाया गया, ये सही कथन है। छत्तीसगढ़ के प्रत्येक जिले में डिप्टी कमिश्नरी नियुक्त किया गया, ये भी दोस्तों सही है। और यहाँ पर देखिए तीसरा कथन, छत्तीसगढ़ के समस्त जमींदारी को करद राज्य का दर्जा दिया गया, ये दोस्तों गलत ऑप्शन है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कूट के माध्यम से ऑप्शन बी, एक और दो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। अठारह सौ इकसठ में नागपुर तथा उसके अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों को मिलाकर मध्य प्रांत का गठन किया गया। फिर अठारह सौ पैंसठ में पांच नए संभाग बनाए गए, जिनमें छत्तीसगढ़ को एक संभाग बनाया गया था। इसका मुख्यालय रायपुर था और जिसमें रायपुर, बिलासपुर, संबलपुर जिले बनाए गए तथा प्रशासन हेतु प्रत्येक जिले में डिप्टी कमिश्नर नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर सूची एक दिया गया है जिसमें छत्तीसगढ़ में हुए जंगल सत्याग्रह को, और सूची दो दिया गया है दोस्तों जिसमें उसके तिथि से संबंधित दिया गया है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि कौन कौन से सत्याग्रह किस तिथि में हुआ था। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए दोस्तों जो रुद्री नावा गांव, दोस्तों जो रुद्री नावा गांव सत्याग्रह है ये अगस्त 1930 में हुआ था। मोहबना दोस्तों जो सत्याग्रह है ये जुलाई 1930 में हुआ था। यहाँ पर दोस्तों देखिए जो तमोरा सत्याग्रह है ये सितंबर 1930 में हुआ था और घट्टासिली सत्याग्रह जून 1930 में हुआ था। इस तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए तीन दो और यहाँ पर दोस्तों चार और एक। जिस ऑप्शन में तीन दो और चार एक ऑप्शन रहेगा वो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं तीन दो चार और एक। यहाँ पर दोस्तों देखिए ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। इसमें दिया है तीन दो और चार एक। इस तरीके से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। प्रमुख जंगल सत्याग्रह निम्नलिखित थे। घट्टासिली सत्याग्रह जून 1930 में हुआ था। फिर मोहबना पोड़ी जुलाई 1930 में हुआ था। रुद्री नावागांव अगस्त 1930 में हुआ था। तमोरा जंगल सत्याग्रह सितंबर 1930 में हुआ था तथा पोड़ी जंगल सत्याग्रह अक्टूबर 1930 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ का सामाजिक राजनीतिक संगठन तथा व्यक्ति से सुमेलित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए ऑप्शन डी समिति मंडल रांची में स्थापित किया गया था 1906 में पंडित सुंदरलाल शर्मा द्वारा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। पंडित सुंदरलाल शर्मा ने 1906 में रांची में समित्र मंडल नामक एक संस्था की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धमतरी जिले में सर्वप्रथम राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना किसने की थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बाबू छोटे लाल श्रीवास्तव ने धमतरी जिले में सर्वप्रथम राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की थी। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। असहयोग आंदोलन के रचनात्मक कार्यक्रम के तहत धमतरी में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव ने राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़कर सही उत्तर को चुनिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए, तो यहाँ पर कथन को पहले पढ़ते हैं। ब्रिटिश संरक्षण काल में छत्तीसगढ़ का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हो गया। दोस्तों यह इसको विलय नहीं किया गया था। ये क्वेश्चन, यह दो क्वेश्चन दोस्तों जो यह कथन है ये गलत है। छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए ब्रिटिश सुप्रिंटेंडेंट की नियुक्ति किया गया, ये दोस्तों सही है। सुप्रिंटेंडेंट को नागपुर के रेसिडेंट के अधीन कार्य करना पड़ता था, ये दोस्तों ये भी सही। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए, जिस ऑप्शन में दो और तीन सही होगा वो हमारा सही आंसर है। कोड के माध्यम से देखते हैं। ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों सी देखिए, दो एवं तीन सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। रघुजी तृतीय के अल्पवयस्क होने के कारण 1818 से 1830 के मध्य नागपुर का शासन ब्रिटिश रेसिडेंट के द्वारा चलाया गया, जो ब्रिटिश संरक्षण के काल कहलाता है। इस काल में छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए नागपुर रेसिडेंसी रेसिडेंसी के अंतर्गत अधीक्षक नियुक्त किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलय के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित सुधार किए गए। इसका सही आंसर है ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर कूट के माध्यम से चुनना है, तो यहाँ पर पहले इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। दीवानी एवं फौजदारी न्यायालय की व्यवस्था की गई, ये भी दोस्तों सही है। प्रत्येक जिले में जिला पुलिस अधीक्षक का नियुक्त किया गया, ये भी सही है। रायपुर में केंद्रीय जेल का निर्माण किया गया, ये भी सही है। रायपुर के डाकघर में पोस्ट मास्टर पद की स्थापना किया गया, ये भी सही है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ई, एक दो तीन एवं चार सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। नागपुर राज्य का ब्रिटिश शासन में विलय के पश्चात अंग्रेजी शासन द्वारा अनेक सुधार किए गए, जिसमें न्यायालयों की स्थापना, पुलिस प्रशासन में सुधार हेतु पुलिस अधीक्षकों की नियुक्ति, केंद्रीय जेल की स्थापना, रायपुर डाकघर बना तथा पोस्ट मास्टर पद की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सविनय अवज्ञा आंदोलन के दूसरे चरण में छत्तीसगढ़ की गतिविधि एवं नेतृत्व में सुमेलित नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए, ऑप्शन डी। मार्च 1932 में दुर्ग में नमक कानून का उल्लंघन घनश्याम सिंह गुप्त द्वारा किया गया। यह दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ये गलत है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ में नमक कानून का उल्लंघन गांधी जी के द्वारा 12 अप्रैल 1930 को डांडी में नमक तोड़ने के साथ ही प्रारंभ हो गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम चरण में मार्च 1932 को स्थगित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पर सम्मिलित करना है। सूची एक में दिया है भारत छोड़ो आंदोलन में छत्तीसगढ़ की घटनाएं और यहाँ पर द्वितीय में संबंधित व्यक्ति दिया गया है। इसका देखते हैं, रायपुर षड्यंत्र केस से दोस्तों यहाँ पर परसराम सोनी संबंधित है और यहाँ पर देखिए दोस्तों दूसरा है रायपुर डायनामाइट केस। दोस्तों जो रायपुर डायनामाइट केस है इससे संबंधित है। ऑप्शन देखिए एक ईश्वरी चरण शुक्ल संबंधित थे। दुर्ग जिला कचहरी में आगजनी की घटना किसने की थी? तो यहाँ पर देखिए रघुनंदन सिंगरौल ने की थी। और यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर द रायपुर में विद्यार्थियों का जुलूस यहाँ पर देखिए रणवीर सिंह शास्त्री द्वारा किया गया था। इस तरीका से दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए चार एक तीन और दो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ऑप्शन यहाँ पर देखिए चार एक दो और तीन, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। रायपुर षड्यंत्र केस के नायक परसराम सोनी थे जो बम गोला आदि निर्माण करना चाहते थे। बिलखा नारायण अग्रवाल, ईश्वरी चरण शुक्ल आदि डायनामाइट से जेल के दीवार को उड़ाना चाहते थे, जो रायपुर डायनामाइट कांड के नाम से जाना जाता है। दुर्गा कोर्ट में लेटर बॉक्स उखाड़ने तथा आगजनी की घटना रघुनंदन सिंगरौल से संबंधित है, जबकि रणविजय सिंह भारती भारती ने छात्रों की रैली का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए एवं सही उत्तर चुनिए। यहाँ पर दोस्तों जितने भी कथन है उनको पढ़ना है, फिर कोर्ट के माध्यम से आपको यहाँ पर उत्तर बताना है। छत्तीसगढ़ में 1917 में होम रूल लीग की शाखाएं खोली गई। यह दोस्तों इसको यह कथन सही है। इस संगठन के सदस्य की संख्या छत्तीसगढ़ में 1700 से अधिक थी। यह यह दोस्तों इस कथन दोस्तों गलत है। साथ ही यहाँ पर देखिए छत्तीसगढ़ में केवल तिलकवादी होम रूल लीग सक्रिय रहा। यह भी दोस्तों इस कथन भी दोस्तों सही। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए, जिस ऑप्शन में रहेगा एक और तीन हम इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो चलिए ऑप्शन यहाँ पर देखते हैं एक और तीन। यहाँ पर दोस्तों देखिए ऑप्शन डी एक और तीन सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। तिलक के होम रूल लीग के कार्य क्षेत्र मध्य भारत तथा छत्तीसगढ़ में भी मध्य भारत का हिस्सा था, अतः यहाँ भी 1917 में होम रूल लीग की स्थापना की गई तथा यहाँ पर अनेक शाखाएं भी प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में 1920 में हुए कंडेल नहर सत्याग्रह निम्नलिखित नेता थे।
इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए यहाँ पर पंडित सुंदरलाल शर्मा, छोटे लाल श्रीवास्तव, नारायण राव नारायण राव मेघावाले भी 1920 में हुए कंडेल नहर सत्याग्रह के नेता थे। यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर एक जो गलत है, इस तरह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दो, तीन और चार सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1920 में धमतरी के कंडेल गांव में हुए कंडेल नहर सत्याग्रह के नेता पंडित सुंदरलाल शर्मा, छोटेलाल श्रीवास्तव, नारायण राव मेघावाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ में भारत छोड़ो आंदोलन की घटना तथा संबंधित व्यक्ति सुमेलित नहीं है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पर देखिए ई। यहाँ पर देखिए दोस्तों आप 1942 में रायपुर सेंट्रल जेल में डायनामाइट से लेटर बॉक्स उखाड़ने वाले कौन थे? तो यहाँ पर दोस्तों देखिए है परसराम सोनी, यह घटना सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1942 में बिल्खा नारायण अग्रवाल एवं उनके साथियों द्वारा रायपुर के केंद्रीय जेल की दीवार को उखाड़ने तथा उसमें बंद राजनीतिक कैदियों को छुड़ाने का प्रयास किया गया था। इसे रायपुर डायनामाइट कांड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए। यहाँ पर दोस्तों जितने भी कथन दिया है उनको पढ़ना है, फिर कूट के माध्यम से आपको आंसर बताना है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। पहला कथन है, उनतीस जुलाई 1938 को पंडित रविशंकर शुक्ल ने मध्य प्रांत के द्वितीय कांग्रेस मंत्रिमंडल का गठन किया था। यह दोस्तों सही सही कथन है। यहाँ पर इस मंत्रिमंडल में प्रांत के विधा योजना का प्रारंभ किया गया था। यहाँ पर दोस्तों 8 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मंत्रिमंडल ने त्याग पत्र दे दिए। ये भी दोस्तों सही और यह दोस्तों सेकेंड वाला जो कथन है वो गलत है। इस तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन देखिए एक और तीन, जिस जिस ऑप्शन में दोस्तों एक और तीन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी एक और तीन सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 1935 के अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत उन्नीस सौ सैंतीस में हुए प्रांतीय व्यवस्थापिका के चुनाव में कांग्रेस की जीत हुई तथा मध्य प्रांत में N R N B Khare के नेतृत्व में मंत्रिमंडल का गठन किया। पंडित रविशंकर शुक्ल शिक्षा मंत्री बनाए गए, जिन्होंने शिक्षा मंदिर योजना प्रारंभ की थी। एक वर्ष पश्चात एन बी खरे ने इस्तीफा दे दिए जाने के बाद पंडित रविशंकर शुक्ल ने मध्य प्रांत का मुख्यमंत्री बन गया। द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों से बिना पूछे भारतीय सैनिकों को शामिल किए जाने के विरोध में इस मंत्रिमंडल के सदस्यों ने इस्तीफा दे दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत का एक संभाग बना? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ पैंसठ।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। प्रशासनिक सुविधा के दृष्टिकोण से नागपुर राज्य और उसके अंतर्गत शामिल क्षेत्रों को मिलाकर अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत का गठन किया गया तथा अठारह में छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा दिया गया और इसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया। इसके अंतर्गत रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर तीन जिले बनाए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए और यहाँ पर कूट के माध्यम से आपको आंसर देना है। तो यहाँ पर देखिए, पहला कथन है, नौ अगस्त 1942 को रायपुर में कांग्रेस जनों के जुलूस निकाला गया, जिसमें अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन के नारे लगाए गए। फिर रायपुर के यहाँ पर दूसरा कथन देखिए, ये दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन का ये कथन दोस्तों सही है। साथ ही यहाँ पर देखिए, रायपुर के एक युवक रामकृष्ण सिंह ठाकुर ने नागपुर के हाई कोर्ट भवन में तिरंगा फहराया। ये भी दोस्तों इस कथन सही है, यह फर्स्ट और सेकंड कथन सही है। तथा बिलासपुर में विद्यार्थियों ने 9 अगस्त 1942 को हड़ताल की। दोस्तों यह वाला जो हमारा कथन है ये गलत है। इस तरीका से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, एक एवं दो सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 9 अगस्त 1942 को गांधी जी की गिरफ्तारी के विरोध में रायपुर में एक विशाल जुलूस निकाला गया। 9 सितंबर 1942 को ठाकुर प्यारेलाल सिंह के पुत्र रामकृष्ण सिंह एवं उनके मित्र वल्लभ दास ने नागपुर के हाई कोर्ट में तिरंगा फहराने के आरोप में गिरफ्तार किया गया, जबकि बिलासपुर में युवकों द्वारा 2 अक्टूबर 1942 को गांधी जयंती के दिन एक विशाल जुलूस निकाला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जोड़ी घटना तथा व्यक्ति सुमेलित नहीं है? इस तरीके से देखिए यहाँ पर समादा में राजनीतिक सम्मेलन 7 से 8 दिसंबर 1946 को डॉक्टर खूबचंद बघेल द्वारा किया गया था। यह दोस्तों सुमेलित है। यहाँ पर बिलासपुर में विद्यार्थियों सप्ताह 13 से 15 दिसंबर 1946 में भुवन भास्कर सिंह द्वारा किया गया। ये भी दोस्तों हमारा दूसरा भी दूसरा ऑप्शन भी ये भी दोस्तों सुमेलित है। यहाँ पर देखिए तहसील राजनीतिक सम्मेलन बेमेतरा 31 दिसंबर 1946 को मोहनलाल बाकलीवाल द्वारा किया गया। ये भी दोस्तों सही है। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा ये वाला डी वाला ऑप्शन गलत है। रायपुर के गांधी चौक में तिरंगा फहराना 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पंडित रविशंकर शुक्ल द्वारा किया गया। दोस्तों यह गलत है। और इस क्वेश्चन में दोस्तों कौन सी जो ऑप्शन है वो सुमेलित नहीं है उसको पूछा गया, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पर देखिए डी। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों बिलासपुर में तिरंगा फहराना 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रामगोपाल तिवारी द्वारा किया गया था। यह दोस्तों इस कथन भी सही है।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 15 अगस्त 1945 को नागपुर के सीताबर्डी किले में पंडित रविशंकर शुक्ल द्वारा तिरंगा फहराया गया। रायपुर के गांधी चौक में वामन राव लाखे द्वारा, जबकि पुलिस लाइन में आर के पाटिल ने तिरंगा फहराया। दुर्ग में घनश्याम सिंह गुप्त और बिलासपुर में रामगोपाल तिवारी ने तिरंगा फहराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए और सही उत्तर चुनिए। कथन एक दिया है, 20 जून 1915 को रायपुर के टाउन हॉल में छत्तीसगढ़ के लगभग 300 मालगुजारों का सम्मेलन हुआ। यह दोस्तों इस कथन सही है। यहाँ पर देखिए, इस सम्मेलन की अध्यक्षता राव साहब दानी ने की थी। यह दोस्तों गलत है। इस सम्मेलन में राष्ट्रीय मुद्दों पर विचार किया गया, यह भी कथन गलत है। इस तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ई, केवल एक सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। 20 जून 1915 को रायपुर के टाउन हॉल में छत्तीसगढ़ के लगभग 300 मालगुजारों का सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागपुर के भोसला राज्य पर ब्रिटिश संरक्षण के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में नियुक्त प्रथम सुपरिटेंडेंट कौन था? इसका सही आंसर है option A captain Edmund. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। ब्रिटिश संरक्षण काल में छत्तीसगढ़ में नियुक्त प्रथम अधीक्षक कैप्टन एडमन थे, जबकि क्राफर्ड अंतिम अधीक्षक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धमतरी में किस वर्ष राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की गई? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1921 में धमतरी में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की गई। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान 1921 में धमतरी समेत छत्तीसगढ़ के अनेक स्थानों पर राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी अठारह सौ चौवन से अठारह सौ इकसठ तक छत्तीसगढ़ की प्रशासकीय इकाई और उसका अधिकारी सुमेलित है? इसका सही आंसर है option D post master lieutenant Smith सुमेलित है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। ब्रिटिश शासन के दौरान अठारह सौ चौवन के पश्चात लेफ्टिनेंट स्मिथ को डाक विभाग के अधिकारी नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1870 से 1900 तक रायपुर जिले में निम्नलिखित में से कौन से संगठन स्थापित हुए? यहाँ पर देखिए, लिटरेरी एंड साइंटिफिक एसोसिएशन, इसका भी दोस्तों स्थापना हुआ। फिर मालिनी रीडिंग क्लब का भी दोस्तों स्थापना हुआ था। छत्तीसगढ़ बाल समाज का भी स्थापना हुआ था। कवि समाज का भी स्थापना हुआ था। इस तरह का इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ई, एक दो तीन चार सही है।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। उन्नीसवीं सदी के अंत तथा बीसवीं सदी के प्रारंभ में रायपुर में literary and scientific association, Malini reading club और छत्तीसगढ़ बाल समाज, कवि समाज रीडिंग क्लब जैसे अनेक संस्थाएँ निर्मित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कारण से 1920 में कंडेल गांव के किसानों ने आंदोलन किया था? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, नहर के उपयोग पर जुर्माना के कारण 1920 में कंडेल गांव के किसानों ने आंदोलन किया था। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। ब्रिटिश शासन द्वारा धमतरी जिले के रुद्री गांव में महानदी पर बांध व नहर निर्माण कर जल प्राप्त करने के लिए 10 वर्ष का अनुबंध अनिवार्य किया गया। किसानों द्वारा अनुबंध करने से इनका इनकार करने पर उन पर जल चोरी का आरोप लगाया गया, जिसके विरोध में कंडेल नहर सत्याग्रह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किसने 15 अप्रैल 1930 को रायपुर में नमक कानून तोड़ा? इस तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, देखिए यहाँ पर महंत लक्ष्मी नारायण दास, पंडित रविशंकर शुक्ल, सेठ गोविंद दास और द्वारिका प्रसाद मिश्रा। उपरोक्त सभी ने दोस्तों यहाँ पर रायपुर में नमक कानून तोड़ा था। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ई, एक, दो, तीन और चार सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत पंडित रविशंकर शुक्ल ने की थी। उन्होंने नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा। इस समय उनके साथ द्वारिका प्रसाद मिश्र और महंत लक्ष्मी नारायण दास, गोविंद दास आदि नेता भी उपस्थित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए। यहाँ पर दोस्तों कथन दिया गया है, उसको पढ़ना है और कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करना है। सुपरिटेंडेंट के रूप में मेजर एगन्यू ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित की। यह दोस्तों यहाँ पर कथन है, ये सही है। उसने छत्तीसगढ़ के प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन किया, ये भी दोस्तों सही है। उसने छत्तीसगढ़ में पंचायत व्यवस्था स्थापित किया था, यह दोस्तों गलत है। इस तरीके से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पर बी, एक एवं दो सही है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ के अधीक्षक के तौर पर कैप्टन एगन्यू द्वारा किए गए प्रमुख कार्य रतनपुर के स्थान पर रायपुर को छत्तीसगढ़ की राजधानी बनाना, छत्तीसगढ़ के प्रशासन में परिवर्तन करते हुए परगनों का पुनर्गठित कर सत्ताईस परगनों के स्थान पर नौ परगना बनाना तथा मुद्रा विनिमय के क्षेत्र में विसंगतियों को दूर करने के लिए छत्तीसगढ़ में लगान व्यवस्था को पुनः निर्धारित करना आदि कार्य इनके द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम अंग्रेजी प्रशासन ने किसकी वकालत की सनद सन 1932 में छीन ली थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ठाकुर प्यारेलाल।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। सन 1932 में मध्य प्रांत में सर्वप्रथम अंग्रेजी प्रशासन ने ठाकुर प्यारेलाल सिंह की वकालत की सनद छीन ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में पंडित रविशंकर शुक्ल ने कार्य किया। इसका सही आंसर है ऑप्शन यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन, ऑप्शन ए। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। पंडित रविशंकर शुक्ल ने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन तक मध्य प्रांत का मुख्यमंत्री रहे तथा उन्नीस सौ छप्पन में इनका मृत्यु भी हो गया। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।